मांगने से भीख मिलती है, अधिकार नहीं। और निषाद समाज के लोग एक होकर उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ेंगे और अपना अधिकार लेकर रहेंगे। ये शब्द मेरे नहीं हैं, ये शब्द हैं वीआईपी पार्टी के प्रवक्ता देवज्योति के, जो लगातार इस बात पर बयान दे रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में जिस निषाद समाज की 16 प्रतिशत से ज्यादा आबादी है, उस निषाद समाज को आखिर क्यों दरकिनार कर दिया गया है राजनीतिक रूप से। लगातार जब इस बात पर सवाल उठाया जा रहा था कि मुकेश सहनी अगर उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ते हैं तो हो सकता है कि बिहार में उनको कुछ गड़बड़ झाला झेलना पड़े, तो उसी पर लगातार कभी भाजपा तो कभी कोई अन्य नेता ये बयान दे रहे थे कि मुकेश सहनी को उत्तर प्रदेश में योगी योगी करना चाहिए। और अजय निषाद तो खुलकर कई बार कह चुके हैं कि अगर मुकेश सहनी की पार्टी विकासशील इंसान पार्टी उत्तर प्रदेश में जाकर चुनाव लड़ती है तो यहां पर उनका मंत्री पद जा सकता है और उनके सारे विधायक भी इधर उधर हो जाएंगे। साफ तौर पर वो ये कहना चाह रहे थे कि मुकेश सहनी की पार्टी पर उनकी पकड़ नहीं है और इसी के मद्देनजर जब बयानबाजियों का दौर चालू है, वीआईपी पार्टी के प्रवक्ता देवज्योति ने कहा है कि मांगने से भीख मिलता है, अधिकार नहीं, और उत्तर प्रदेश में निषाद समाज के लोग अब जाकर एकजुट होकर चुनाव लड़ेंगे और अपना अधिकार लेकर रहेंगे। आपको बता दें कि मुकेश सहनी बहुत पहले यह अनाउंस कर चुके थे कि उनकी पार्टी उत्तर प्रदेश में एक सौ पैंसठ सीटों पर बिना किसी गठबंधन के चुनाव लड़ने जा रही है और इसी के मद्देनजर लगातार इस बात के कयास लगाए जा रहे थे कि भाजपा उन पर प्रेशर बनाएगी और मुकेश सहनी सटल हो जाएंगे। लेकिन मुकेश सहनी इस बात को नहीं सुन रहे हैं। वो लगातार ये बात कह रहे हैं कि अगर पश्चिम बंगाल में, दिल्ली में और उड़ीसा में निषाद जाति को आरक्षण मिल सकता है तो उत्तर प्रदेश में, झारखंड में और बिहार में आखिर निषाद समाज को क्यों दरकिनार किया गया है। और इसके बाद जब, जब, जब देवज्योति ने यह कहा कि बिहार के चौहत्तर एमएलए में की जितनी महत्ता है उतनी ही महत्ता विकासशील इंसान पार्टी के चार एमएलए की है, तो लगा कि मुकेश सहनी अब एक कदम भी पीछे लेने को तैयार नहीं है। और इसके अलावा उत्तर प्रदेश के निषाद पार्टी पर कटाक्ष करते हुए देवज्योति कहते हैं कि उनके पार्टी का अपना रजिस्ट्रेशन नहीं है, उनकी पार्टी नहीं है, उनके पास कार्यकर्ता नहीं है, वो भाजपा के रहमो करम पर एमपी, एमएलए और एमएलसी बनते रहते हैं और ये सिर्फ बाप बेटे की जोड़ी है जो निषाद समाज को आरक्षण नहीं दिलाना चाहती है, अपने समाज को बर्बाद करना चाहती है और इनका एक ही मकसद है अपने परिवार को बढ़ाना। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में भाजपा निषाद पार्टी से गठबंधन करने वाली है और इसी को लेकर लगातार इस बात के कयास लगाए जा रहे थे कि भाजपा कैसे भी मुकेश सहनी को मना लेगी कि आप उत्तर प्रदेश में चुनाव मत लड़िए, लेकिन मुकेश सहनी है जो मानने का नाम ले, नहीं ले रहे हैं और वो ये कह चुके हैं कि कुछ ही दिनों के बाद वो अपने एक सौ पैंसठ उम्मीदवारों की सूची जारी करेंगे जो उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ेंगे। और गौर करने वाली बात यह है कि मुकेश सहनी की पार्टी किसी भी पार्टी से गठबंधन नहीं कर रही है और वो अकेले चुनाव लड़ना चाह रहे हैं। लगातार मुकेश सहनी ये कहते आ रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में 16 फीसदी से ज्यादा आबादी है निषाद समाज के लोगों की, और अगर उनके मांगों को दरकिनार किया जा रहा है तो ये गलत है और ऐसा वो नहीं सहेंगे। और इसी को लेकर कई बार उन पर यह आरोप लगाया गया है कि उनके पार्टी के विधायक टूट जाएंगे, तो कभी ये कह दिया कि वो और जीतन राम मांझी दो छोटे जानवर हैं और दो छोटे जानवर मिलकर शेर का शिकार नहीं कर सकते हैं। लेकिन इन तमाम आलोचनाओं और बयानबाजी के बाद भी मुकेश सहनी अपने फैसले पर अडिग है और वो इस बात को दोहरा रहे हैं कि हम 165 सीटों पर अकेले चुनाव लड़ेंगे। और वो बार बार कह रहे हैं कि अगर पश्चिम बंगाल में, दिल्ली में और उड़ीसा में निषाद समाज के लोगों को आरक्षण मिल सकता है तो बिहार, झारखंड और यूपी के निषाद समाज के साथ क्यों दोहरा व्यवहार किया जा रहा है, आखिर क्यों उनको आरक्षण नहीं दिया जा रहा है। आपको बता दें कि मुकेश सहनी चाह रहे थे उत्तर प्रदेश में चुनाव शायद गठबंधन के साथ लड़ना, लेकिन अगर उनकी अगर लेकिन भाजपा ने उनकी बात नहीं मानी और अब उन्होंने ये फैसला लिया है कि उनकी पार्टी अकेले 165 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। लेकिन इस बात से भी हम इनकार नहीं कर सकते हैं कि अगर वो भाजपा को नुकसान पहुंचाते हैं, जो कहीं ना कहीं निषाद समुदाय का सपोर्ट उनको मिलता आ रहा है, तो भाजपा बिहार में उनके साथ खेला करेगी। बाकी इस पर कोई अन्य अपडेट आएगा तो आपको हम बताएंगे। मेरा नाम prashant rai है, आप janta junction देख रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।